हेलो वच्चो आप सबी को शुप्रभात आज मैं बिये प्रत्थम वर्ष हिंदी शहित्य के दुथ्य भाग में कहानी के तत्व के बारे में बताओंगी इससे पहले आप कहानी आलोशना और मुल्यांकिन के प्रतीवान के बारे में समझे अब आगे यहाँ पे आपको कहानी के तत्व के बारे में शमझना है तो कहानी के तत्व के बारे में चर्शा करने से पूर्व हम थोड़ा सा कहानी के बारे में चर्शा करेंगे जैसा कि हिंदी गद्धिव शाहित्ते में कहानी का इस्थान अत्यंत महत्योपून है वह अपने सहज आकर्षण यो मनोरंजक्ता के कारण भहत लोगत्रिय रही है कथा का प्रेचलन प्रागती हाशिक से माना जा सकता है जब से मनुष्य ने बूलना सिखा तभी से वह किसी घटना को अभिविक्त करने लगा और वहीं से कहानी का जन्म हुआ तो यहाँ पे आपको कहानी के तत्व के बारे में समझना है यहाँ पे आप देख सकते हैं कहानी के कौन-कौन से तत्व हैं पहला है कथावस्तु या कथानक, दुसरा पात्र और चरीत्र चित्रन, तिसरा देश कालोवा वातावरण, चोथा कतुप कतन या शमवाद, पाजवा भासा सेली, छठवा उद्देश्य तो यहाँ पे आपको सबसे पहले मैं कथावस्तु या कथानक के बारे में बताऊंगी कथावस्तु या कथानक के अंद्रगत, कहाने की कथावस्तु या कथानक अत्यंत संचिप्त होता है या किसी जीवन के किसी अंसविसेश की अनभूती को अत्यंत हिर्दैश परशी रूप में प्रस्तूत करता है इसको दर्शाने के लिए ही कथाकार कथावस्तू या कथानक का मुख्य कथानक का चुनाव करता है उसका चुनाव इस प्रकार का होता है जिस पर कहानी का पूरा धाचा खड़ा होता है कथावस्तु या कथानक के विकास की पांच अवस्थाओं को प्राइश शवी विद्वानों ने श्विकारा है वो अवस्थाएं कौन-कौन सी हैं? वो अवस्थाएं हैं पहला प्रारम, दुश्रा आरो, तीस्रा चर्मुतकर्ष, चौथा आरो और पाच्वा अंत तो यहाँ पे आपको ये पाचो अवस्थाओं के बारे में आगे समझना है आगे मैं अभी बताऊंगी आप लोगों को, तो कहाने के आरंब के मुख्य रूप से तीन रूप हैं वो रूप कौन-कौन से हैं? वर्णात्मक रूप, वार्तालाप रूप और आत्मकथा आत्मक रूप इस द्रिष्टी से हम देखते हैं कि कुछ कहानियों का प्रारंब वर्णन से कुछ का वार्तालाप से और कुछ का आत्मकथन से होता है कहानी के कथानक के विकास की दूसरी अवस्था क्या है? आरोव इस से पात्रों की मानसी विकास अर्थात उनके प्रती कौत हूलता या रोचकतक के लिए विभिन प्रकार के अकर्शन या जिग्यासा के भाव उगाय जाते हैं अब कथानक के विकास की तीसरी अवस्था मैंने क्या बताया था? चर्मोतकर्ष इस अवस्था पर कहानी की कथावस्थू अत्यान तिब्रगती से बढ़ती हुई पूरी तरह इसपश्ट हो जाती है अब आगे कथावस्थू विकास की चौत्थी अवस्था तो चौत्थी अवस्था क्या है? अवरोव इस अवस्था में कहानी पहुँचकर चर्मोतकर्ष, उत्सरुकता और कोत्वूता के शमाधान में लग जाती है अब आखरी पाचवा अवस्था है कथावस्थू की विकास की अंतिम अवस्था क्या है? अंत यहाँ आकर कहानी अंततह नहित अपने रहस्थे का उधघाटन कर देती है तो यह थाप का पहला कथावस्थू या कथानक अब आगे दूसरा तत्व है पात्र और चरीत्रचित्रण तो पात्र और चरित्र चित्रड के अंत्रगत पात्रों के चयन कथाकार तंत्र होता है इशले कथाकार अपनी श्वतंत्रता के अनुशार किशी भी काल इस्थान या दशा के पात्रों का चुनाव कर शकता है उसका यह चुना उसके आत्मनोभव के धरातल पर पाठकों की अभिरूची और तदात में इस्थापित करने के ही उद्धेशे होता है पात्रों के चरित्रशित्रट करने में कथाकार अपनी विशेश हमता का परिशय देता है पात्रों के चरित्रांकन के लिए वह पर्ट्यक्ष और अपर्ट्यक्ष पधतियों को अपनाता है अर्थात्व विशलेश नात्मक और नाट की ये पधति को लेकर चलता है इन दोनों पधतियों के अंत्रगत, वर्णन श्वांत, कारेवेपार विश्लेशन, शंकेत, आत्मेविश्लेशन, अंत्रदवन्त आधी को कथाकार अपनाता है इस तरह से पात्रों का चरीत्रे चित्रण प्रस्तुत करते समय कथाकार कभी पात्रों के प्रस्पर शमवाद कारे विपार आत्मे विशलेशन को प्रस्तुत करता है और कथाकार कभी शेम ही पात्रों के चरीत्रे पर प्रकाश डालता है आज की कहानियों में कहानिकारों की व्यक्तिवादिता ही दिखाई दे रही है जो आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं तो आगे अब यहाँ पे आपको यहाँ पे आगे कौन सा तत्व है किसके बारे में समझना है देशकालवा वातावरण तीशरा तत्व क्या है देशकालवा वातावरण तो देशकालवा वातावरण के अंत्रगत वास्तों में कहानी की सनरश्णा मान्मिये मनोभावों यानुभूतियों को वानी देने के लिए ही होती है इसके लिए कथाकार उपयुक्त वातावरन का चैन करता है पात्रों की मानसिक गतीवीदियों का विशलेशन करने के लिए कथाकार तत्शब्मंदित देशकाल या वातावरन का चित्रण करना अधिक आवस्यक समस्ता है इससे पात्र परत्यक्ष आ परत्यक्ष रूप से अवश्य प्रभावित होते हैं किशित भी प्रकार की कहानी को प्रभाव शील बनाने में वातावरण या देशकाल नामक तत्व का बहुत महत्व होता है चाहे एतिहाशिक कहानी हो या समाजिक अथ्वा भाव प्रधान कहानी हो सबी के लिए वातावरण या देशकाल की शित्रण होनेशे कहानी के कत्थे को बड़ा बल मिलता है यही कारण है कि कहानी इस तत्व के पर्योग में परत्यक कताकार अधिक शावधान रहता है अब कहानी के आगे आपको कहानी के चोथा तत्व के बारे में शमजना है तो कहानी का चोथा तत्व है कथुप कथन या शमवाद कोछ आलोचक कथुप कथन या शमवाद को कहानी का अन्य तत्वों की तुलना में कोई बड़ा आवशक तत्व नहीं मानते हैं तथा पी इसके योगदान को वे किशी भी प्रकार से अविश्वकार भी नहीं करते इससे कहानी में सजीवता, आकर्शन, जिग्यासा, कौतुमूल, एउनाटकियता का संचार होता है इस्षे न केवल कथा को गती और प्रवाह मिलता है अपितु इस्षे पात्रों के शरीतर शित्रण में भी अपेक्षित सहायता मिलती है कहानी के शमवाद या कतुप कथन नामक इस्तत्व से पात्रों की अविरूची, उनकी अंत्रविती और उनकी बाहे प्रक्रिया का अच्छा ज्यान हो जाता है शमवाद या कत्वप कथन की विशेस्ताइं विविद्ध होती है वो कौन-कौन सी होती है तो यहाँ पे आप ध्यान से समझेगा कवितपुन, जटील, विस्तरीत और कलात्मक आदी इश्के श्वरूप है और आधुनिक कहानी में इस्तत्व का उप्योग घरता जा रहा है अब आगे हैं पाच्वां कहानी के पाच्वात तो क्या है भासा सेली तो कहानी काल के भासा सेली के अंत्रगत कहानी काल के कथ्य के भी वेंजना को शफल और शटिक बनाने में भासा सेली नामक इस्तत्व का अत्यधिक योगदान रहा है सभी कथाकार अपनी अनुभूती और शम्मेंदना की तिब्रता को श्यम और पात्रों के द्वारा अनुकुल और अपेक्षित भासा में पिरो देता है इसके अंत्रगत बिवीत प्रकार के भासा प्रियोग होते हैं संस्कृत निष्ट, तद्भव, देशज, बिदेशी, आदी सब्दावली में से किशी भी या शभी सब्दावलियों को शमर्त कथाकार शखलता प्रुवग प्रस्तूत करते हैं तो यह था पाच्वा भासा सेली के बारे में जानकरी, अब आपका छट्मा है, छट्मा कहानी के तत्व क्या है? उदेश्य, यहाँ प्याव आपको द्यान से उदेश्य के बारे में समझना है उद्देश्य के अंत्रगत आप शमझेगा उद्देश्य नामक तत्व है कहानी के शबी तत्व अर्थात कथावस्तु पात्र, शंबाद, वातावरण और भासा सेली शबी सार्थक्ता की कशोटी का उद्देश्य ही है कहानी का उदेश्य उपे देशात्मक तो होता है लेकिन यह पर्त्यक्ष न होकर अपर्त्यक्ष अर्थात कलात्मक धंग से ही होता है यहां यह ध्यान देना होगा कि सभी कहानियों के उदेशे अलग-अलग धंग से दिखाई देते हैं कुछ कहानियों के उदेशे इसपस्ट होते हैं तो कुछ के आईसपस्ट और नई कहानियों के उदेशे प्रम्परा के प्रतिविद्रो वर्तमान से निराशा, कुन्था, घुटन, परालसे अधी प्रवरित्यों को कलात्मक धंग से प्रस्तूत करते हैं तो ये था कहानी के तत्व के बारे में जानकारी जिसमें कहानी के यहाँ पे आप लोगों ने कहानी के तत्व के बारे में समझा जिसमें पहला था कथा वस्तु या कथानक, दूश्रा पात्र और चरित्र चित्रन, तीश्रा देश कालवा वात्तावरन, चोथा कतुर कथन या शमबात, पांचवा भासा सेली और छट्मा उद्देश तो बस कहानी के तत्व में इतना ही